तो हेलो फ्रेंड्स, कैसी हो? उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। फिर से एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको ऐसे एक तरीका बताएंगे। मान लीजिए आपका washing machine का ये capacitor फूक चुका है, देखिए ये बिल्कुल खराब हो गया, डेड हो चुका है। तो आज हम ये capacitor की जगह में दूसरा capacitor लगाने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को स्किप ना करके लास्ट तक जरूर देखिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप washing machine ओपन करेंगे उसका अंदर में दो मोटर आपको मिल जाएगा। एक है छोटा मोटर कपड़ा सुखाने के लिए और एक है बड़ा मोटर कपड़ा धोने के लिए। बड़ा मोटर में बेल्ट लगा हुआ मिलेगा और छोटा मोटर में बेल्ट नहीं है। और ये दोनों मोटर चलाने के लिए एक capacitor का यूज़ किया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार वायर, ये चार वायर में capacitor लगा हुआ है। तो अभी हम ये चार वायर को कटिंग कर देते हैं और capacitor को बाहर निकाल के आपको दिखाते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ही लाइक कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो capacitor ख़राब हो गया, ये capacitor बास्ट हो चुका है। और ये capacitor में आप देख सकते हो चार कलर का चार वायर, ये capacitor मार्केट में इतना आसानी से मिलता नहीं है। तो अभी हम ये capacitor की जगह में दूसरा capacitor लगाएंगे। आपको लेना है ऐसे दो capacitor, एक लेना है टेन mfd का और एक लेना है फाइव mfd का। तो देखिए मैंने दो capacitor ले लिया और अभी हम ये दोनों capacitor लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारा वायर से कौन से वायर में आपको कौन सा capacitor लगाना है। तो आपको ऐसे पता करना है, जो मोटर में बेल्ट लगा हुआ है यानी कि कपड़ा धोने के लिए जो मोटर है, ये मोटर में आपको लगाना है टेन mfd का capacitor और छोटा मोटर में लगाना है फाइव mfd का capacitor. तो अभी हम ये दोनों capacitor लगा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने दोनों capacitor लगा दिया। बड़ा मोटर में टेन mfd का capacitor लगाया और छोटा मोटर में फाइव mfd का capacitor लगाया। अगर आपका पास भी ऐसे 10+5 mfd का capacitor नहीं है तो आप भी उसकी जगह में ऐसे जुगाड़ लगा सकते हो। ये हंड्रेड परसेंट काम भी करेगा, क्योंकि पहले का capacitor बिल्कुल सेम 10+5 mfd। और यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखना है, टेन की जगह में फिफ्टीन mfd का capacitor नहीं लगाना है, नहीं तो मोटर का स्टार्टिंग कॉइल जल जाएगा। और टेन की जगह में आपने अगर एट mfd या फिर सिक्स mfd लगा दिया तो मोटर का रनिंग कॉइल जल जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, जितना mfd का capacitor है इतना mfd का capacitor लगाना है। तो अभी हम उसको चला के दिखाते हैं ये कितना बढ़िया तरीका से चलता है। एक बार चालू कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कितना बढ़िया तरीका से चल रहा है। एक बार क्लॉकवाइज घूम रहा है और एक बार एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। जैसे घूमना चाहिए बिल्कुल ऐसे घूम रहा है। उम्मीद करता हूँ आपका समझ में आ गया होगा कौन सी capacitor लगाना चाहिए और कौन सी capacitor नहीं लगाना चाहिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए।